देखिए अब हम फैराडे के नियम को प्रूफ करने जा रहे हैं। देखो फैराडे का जो सेकंड नियम है उसमें कुछ प्रूफ तो था नहीं, वो तो ये कहता है कि जिस कारण से प्रोड्यूस होता है वो ईएमएफ उसको अपोज करता है, वो तो प्रैक्टिकली हम देख सकते हैं नेचर में होता है, ठीक है। हम पहला वाला प्रूफ करने जा रहे हैं, जरा सावधान, उस प्रूफ को करते कैसे, क्या होता है उसमें कहा गया कि जब कोई भी कंडक्टर से मैग्नेटिक फ्लक्स पास होता है और मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है तो rate of change of magnetic flux delta phi B upon delta T वो ईएमएफ के बराबर होता है। अब देखो हमारे इसको प्रूफ करने का जो तरीका होगा वो क्या होगा, देखो तरीका मैं बता रहा हूं। हम पहले ईएमएफ निकालेंगे, ईएमएफ पोटेंशियल डिफरेंस होता है ना, तो हमें W बाई क्यू निकालना होगा। W निकालना होगा तो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट होता है, कुछ ऐसा है, कुछ ऐसा निकालना होगा, ठीक है। और Q बराबर I T होता है तो करंट भी चाहिए हमको कहीं ना कहीं से, ठीक है। ये निकालने के बाद हम delta phi B upon delta T निकालेंगे और बाद में हम देखेंगे दोनों आपस में कैसे होंगे, इक्वल एंड अपोजिट, अपने आप प्रूफ हो जाएगा। तो प्रूफ करने का तरीका समझ में आया, हमारा तरीका क्या है। अब देखो सावधान, अब हम क्या करेंगे, इंड्यूस्ड ईएमएफ हो उसके लिए कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में चलाना पड़ेगा और चलाने के साथ साथ ऐसा अरेंजमेंट करना पड़ेगा कि करंट भी फ्लो हो। अभी हम कंडक्टर को चला रहे थे ना इसके पहले वाले में इंड्यूस्ड ईएमएफ में, लेकिन करंट फ्लो नहीं हो रही थी। क्यों? क्योंकि कंडक्टर के एंड्स तार से बंधे नहीं थे। तो हमने क्या किया, देखो ध्यान से, हमने क्या किया, यू शेप की एक, एक रेल बना ली, ऐसे पटरी बना दी यू शेप की एक, हमने कुछ ज़्यादा ही मोटी पटरी बनाई, पतली पटरी बना दी, ना पटरी ज़्यादा इसमें मोनो रेल चलाएंगे। यू शेप की हमने रेल बना दी, ये मेटल की बनी हुई है और इसको हमने मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया। कोई दिक्कत? मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन आपको क्लियर हो रही है ना? बहुत ध्यान से समझिएगा, स्टेप बाय स्टेप अपने आप पकड़ में आ जाएगा प्रूफ, ठीक है। और इसके ऊपर हमने कंडक्टर रखा, ये जेके। अभी बताओ, कंडक्टर को रेल के ऊपर रख दिया ना आपने। इसके पहले वाले जो प्रूफ में हम करा रहे थे, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज इकट्ठा हो गया था ना, यहाँ पर, तो ये इसको रास्ता मिल जाता ना, तो करंट फ्लो ना शुरू हो जाती, नहीं हो जाती है, नहीं हो जाती। तो ये हमने इसके ऊपर ये जेके रख दिया और इसकी लेंथ हमने क्या कर ली, एल। डायग्राम क्लियर हो गया। मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू क्या है, बी। पहले हल्का सा रफली डायग्राम बना लीजिए, फिर हम बात करें।
अब देखिए एक्शन क्या हो रहा है। हमने क्या किया, आप इसी कहानी लिख लेंगे, डायग्राम के बारे में लिख लेंगे ना कि M N O L is a rail of U shaped rail and J K is a conductor lying on it and there is a magnetic field B perpendicular to the plane of paper and conductor, the length of conductor is L. बस इतना कर दिया आपने। अब देखिए हमने कंडक्टर को वी वेलोसिटी से मूव कराया। कंडक्टर मूव कर रहा है मतलब इसके अंदर के जो चार्ज पार्टिकल है उन पर मैग्नेटिक फोर्स लगेगा। नेगेटिव चार्ज पे किधर लगेगा? हमने क्या कहा, इंड्यूस्ड करंट वाला डायरेक्शन के लिए क्या कौन सा नियम था? फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल। क्या होता है फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल? अंगूठा, ये उंगली, मैग्नेटिक फील्ड। ये डायरेक्शन क्या बताती है? करंट। करंट किधर जा रही है? ऊपर। तो इलेक्ट्रॉन किधर जा रहे हैं? यानी कि इलेक्ट्रॉन पर हम केवल एक ही दिखाएंगे ना, हमको करंट दिखानी है। इलेक्ट्रॉन पर नीचे की तरफ एक मैग्नेटिक फोर्स लगने लगा, हमें इस फोर्स से मतलब अभी नहीं है। अब देखो जब इलेक्ट्रॉन पे मैग्नेटिक फोर्स नीचे लगा, पॉजिटिव चार्ज पे ऊपर लगा, तो ये भाई साहब रोटेट करने लगे ना, इस सर्किट में करंट फ्लो होने लगी ना। करंट कैसे फ्लो होगी? ये करंट ऐसे फ्लो होगी ना, ऐसे। क्यों? यही तो करंट की डायरेक्शन होगी, सही कह रहा हूं ना। तो अब जेके बन गया करंट कैरिंग कंडक्टर, यानी कि इन दिस कंडीशन जेके क्या बन गया? JK becomes a current carrying, current carrying conductor. अब आप कहेंगे तीनों सी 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 क्यों लिख दिया, वो कॉइल भी होता है ना, इसलिए कंडक्टर लिख दिया। अब जेके बन गया करंट कैरिंग कंडक्टर। अब एक current carrying conductor magnetic field में चल रहा है, ठीक है। तो जब एक current carrying conductor magnetic field में चलता है तो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से उस पर एक फोर्स काम करता है। उस फोर्स की वैल्यू क्या होती है? I B L sine theta होती है ना। यानी कि ड्यू टू आई, किसकी वजह से हो रहा है? Due to I force acting, force acting on किस पर? जेके। कितना फोर्स काम करेगा? आई बी एल साइन 90, यही फोर्स लगेगा ना। अब उस फोर्स की डायरेक्शन क्या होगी? तो किसी भी करंट कैरिंग कंडक्टर में जो फोर्स लगता है उसकी डायरेक्शन निकालने के लिए कौन सा रूल लगेगा? Right hand palm rule number 2 या फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल लगा दें। Right hand palm rule number 2 लगाता हूं। क्या तरीका होता है? अंगूठा करंट ऊपर जा रही है, उंगलियां मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन में अंदर की तरफ, तो फोर्स हथेली के, यानी कि फोर्स इधर लगेगा ना। अब गड़बड़ा हो गया। अब देखो ध्यान से, कंडक्टर को किधर मूव करा रहे थे?
उस तरफ वी वेलोसिटी से, और कंडक्टर मूव करने की वजह से क्या हुआ कि इसके जो चार्ज पार्टिकल हैं उस पर मैग्नेटिक फोर्स लगा। मैग्नेटिक फोर्स लगने से चार्ज पार्टिकल को मूव करने के लिए रास्ता मिल गया, कंप्लीट रास्ता है ना, तो इसकी वजह से एक करंट डेवलप हुई। करंट डेवलप होने की वजह से ये बन गया करंट कैरिंग कंडक्टर। तो इस पर फोर्स लगना शुरू किया बिकॉज ऑफ करंट, और उसकी डायरेक्शन अपोजिट। ये फोर्स कर क्या रहा है, इस कंडक्टर को चलने देगा? नहीं चलने देगा। आप चाहते हो चलता रहे कंडक्टर तो क्या करेंगे, दो तीन चीजें हैं, किसी चलती हुई बॉडी पर अगर फोर्स लगे तो उसके अपोजिट उतना ही फोर्स लगा दो तो वो बॉडी कांस्टेंट वेलोसिटी से चलती रहेगी, फ्रिक्शन में पड़ा गया अपने, या तो रुक जाएगी या कांस्टेंट वेलोसिटी से। भाई जैसे आपने साइकिल चलाई, साइकिल चल दी, अब वो साइकिल चलती रहे उसके लिए केवल इतना फोर्स लगाना है जितना फ्रिक्शन उसको रोक, रोक रहा है। ये बॉडी, ये कंडक्टर ऑलरेडी हमने मूव करा दिया था, ये वी वेलोसिटी से मूव ही करता रहता, ये भंगस मार गया। तो इसको चलाए रखने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, इस कंडक्टर पर इसके बराबर एक इधर की ओर फोर्स लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये एक्सटर्नल लगाना पड़ेगा ना, तो external force acting on the conductor क्या होगा, माइनस एफ। समझ में बात आई नहीं आई है? अब आपको लग रहा होगा कि जब इसके बराबर ये फोर्स हम लगा देंगे तो ये तो कंडक्टर रुक जाएगा। जी नहीं, अगर कोई बॉडी कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रही है और उसको अगर कोई रोक रहा है तो बस उतना फोर्स आप लगा दीजिए, वो बॉडी चलती रहेगी, क्योंकि आपने बॉडी को मोमेंटम पहले से दे रखा है, ठीक है। तो आपने कितना फोर्स लगाया इसमें, minus I B L, direction change किया ना आपने, ये फोर्स आपने अप्लाई कर दिया, जो हम कहानी बता रहे हैं वही लिखनी है आपको। अब जब एफ डैश आपने लगाया तो कंडक्टर अपनी जगह से मूव कर जाएगा ना थोड़ा सा। अब कंडक्टर कहाँ पहुंच गया, जे डैश के डैश लोकेशन में, और डेल्टा एक्स मूव कर गया। किस वजह से मूव किया है, बिकॉज ऑफ दिस फोर्स। तो अगर आप ये फोर्स अप्लाई कर रहे हो और ये डिस्प्लेस हो रहा है तो वर्क किया होगा ना आपने, किस पर किया वर्क आपने, कंडक्टर पे। तो work done on the conductor निकाल लिया जाए, work done on the conductor. एक एक स्टेप पकड़ते जाओ, समझ में आ जाएगा। वही है ना, पौड़ी पौड़ी चढ़ते जा, जय माता दी कहते जा, आ जाएगा। वर्क का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। कौन सा फोर्स, जो आपने लगाया है, यानी कि F dash into delta X, यानी minus I B L into delta X. यहां तक पहुंचिए तो ये निकल आया। अब देखो थोड़ा प्रैक्टिकली समझिएगा, आपको ई एम एफ निकालना है ना, ई, और क्या होता है डब्ल्यू बाई क्यू, तो हमको क्यू इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा। अब क्यू इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा तो ढूंढो क्यू किसके पास है, क्यू आई के पास है, ठीक है। अच्छा, यहां से यहां तक जाने में कंडक्टर को टाइम लगा डेल्टा टी, तो एज डेल्टा एक्स को हम क्या ले सकते हैं, we into delta T.
लिख सकते हैं ना, distance is equal to velocity into time. So W is equal to क्या आएगा, minus I B L into V into delta T. I into delta T क्या होता है, चार्ज होता है। तो as I into delta T is equal to Q, so W is equal to क्या हो जाएगा, माइनस आई, सॉरी आई तो हो गया Q, I into delta T, तो B L V into Q, Q को अपान में ले आओ तो W upon Q is equal to क्या हो जाएगा, माइनस बी वी एल। यही तो बवाल अभी हम प्रूव कर रहे थे। उस बवाल में क्या था, करंट नहीं फ्लो हो रही थी, और हमने करंट फ्लो होने के लिए, फ्लो क्यों नहीं हो रही थी, हम रास्ते नहीं दिए थे उनको। वो जाला हम जाएँगे जाएँगे उधर जे की तरफ का, जाओ जे की तरफ जाओ, और वहाँ इकट्ठा हो गए जाकर के, इलेक्ट्रॉन के की तरफ इकट्ठा हो गए, यहाँ रास्ता दे दिया हमने। तो ये क्या है, यही तो ई एम एफ है। तो ई बराबर माइनस बी एल वी, ये इक्वेशन नंबर वन बात समझ में आई। अब जरा नियम किसका हमको प्रूफ करना है, फैराडे का। ई बराबर क्या होता है, डेल्टा फाइव बी अपान, ये और निकाल लें, इसकी वैल्यू यही निकलनी चाहिए, ठीक है। इसको कहीं और नोट कर लीजिए, इसको बाद में हम यूज करेंगे। ई बराबर minus B L V, क्वेश्चन नंबर वन।
sir जो एफ डैश से वो तो पॉजिटिव होगा ना।
क्यों पॉजिटिव होगा भाई साहब,
नहीं, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच एंगल जीरो डिग्री है।
एफ डैश निगेटिव था ना, हमने एंगल कहाँ ले रहे हैं हम, हम तो एफ डैश पहले से निकाल चुके थे माइनस में, एफ डैश है ना, एफ थोड़ी है आपने, ठीक है। और दूसरी बात नहीं, वही बात, दूसरी बात का है, हाँ वही बात, ठीक है। और दिमाग में एक विंडो बना करके इसको विजुलाइज करिए कैसे वर्क किया जा रहा है, तो ये समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पता चला कि एकदम से पूछा गया फॉर्मूला क्या है, हैं यू बराबर you plus A T, नहीं ये क्या बता रहे हो, क्या पूछ रहे हैं, फिजिक्स पढ़ाने आए हैं, अच्छा हम कहले बायोलॉजी पढ़ा रहे हैं, समझे हम नहीं आ रहा पढ़ा क्या रहे हैं, सो गए क्लास में, ये नहीं चलेगा। अब क्या निकालना है आपको, delta phi B upon delta T. जरा समझिएगा, यहां से यहां तक जाने में फ्लक्स नहीं चेंज हुआ, कितना चेंज हुआ भाई, यहां पहले था इतना एरिया कवर कर रहा था और ये एरिया बढ़ गया तो इतना एरिया कवर करेगा तो फ्लक्स ज़्यादा होगा। तो जे के को जे डैश के डैश तक जाने में कितना फ्लक्स चेंज हुआ, चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स निकाल लेते हैं, चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स। कुछ लोग इस पूरी एरिया में से इस एरिया को माइनस करते हैं, हम इतनी एरिया ले ले रहे हैं, क्या दिक्कत है। तो मैग्नेटिक फ्लक्स का फॉर्मूला क्या होता है, phi B is equal to B into delta A होता है ना, B into delta A area, तो बी ए कॉस थीटा पढ़ा आपने। यहां पर एरिया वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड के बीच एंगल कितना है, जीरो डिग्री, क्योंकि एरिया वेक्टर भी इस सरफेस के नॉर्मल है, ठीक है। तो बी तो बी है, डेल्टा ए कितना इसका है, this into this, L into delta X, L into delta X, ये डेल्टा फाइव बी हो गया ना। अब आपको rate of change of magnetic flux चाहिए, rate of change of magnetic flux, rate of Change of magnetic flux. तो कुछ लोग सोचते हैं रेट ऑफ चेंज ऑफ बेचा जा रहा है क्या मैग्नेटिक फ्लक्स, इसका रेट कहाँ से होता है, पैसा में रेट मतलब विद रिस्पेक्ट टू टाइम कैसे चेंज हो रहा है, नहीं हमको बता दें। तो delta phi B upon delta T, तो आएगा B L into delta X upon delta T. इसको पहचानते हैं आप, यानी delta phi B upon delta T is equal to, इसको पहचानते हैं क्या है ये, ये वी है ना। अब जरा इसके पहले जो ई आपने प्रूफ किया था वो भी यही प्रूफ किया था ना, बी एल वी, और ये भी बी एल वी हुआ है। अंतर क्या दोनों में है, केवल निगेटिव का अंतर है ना। तो बाई इक्वेशन वन एंड टू अगर हम बात करें, बाई इक्वेशन वन एंड टू, तो ई बराबर क्या हो जाएगा, minus delta phi B upon delta T. It is the proof of Faraday's law. समझ में आई बात? स्टेप बाय स्टेप आप इसको कर लीजिएगा, प्रूफ इजी है, ठीक है। नोट करिए, देखिए इस कंडक्टर पे इसको नोट करके लिखिए, चाहे फैराडे का ये पार्ट है नहीं, इसमें थोड़ा कुछ और चीज़ें मिल रही हैं उनके बारे में बात की जा रही है। इस कंडक्टर को जो आप मूव करा रहे थे तो इसमें करंट फ्लो हो रही थी I is equal to E upon R, और ई की वैल्यू आपने क्या निकाली, बी एल वी। वो निगेटिव साइन क्या शो कर रहा है, आप एक नोटिंग लगा देंगे कि this negative sign shows that it is opposing the cause by which it produces. बस यानी ये लेंस लॉ भी यहाँ पर प्रूफ हो गया निगेटिव साइन की हेल्प से। तो ई की वैल्यू क्या है, B L V upon R, ये करंट फ्लो हो रही है इसमें, ठीक है। अब बिकॉज ऑफ दिस करंट ये मैग्नेटिक फोर्स क्या कर रहा है, मैग्नेटिक फील्ड क्या कर रहा है, इस पर एक फोर्स लगा रहा है। वो तो हम उसको उधर मूव कराना चाहते थे, तो हमको इस फोर्स के अपोजिट एक फोर्स लगाना पड़ा था। तो फोर्स एक्ट, फोर्स एक्टिंग किसकी वजह से, ऑन कंडक्टर, ऑन कंडक्टर किसकी वजह से, ड्यू टू एम फील्ड, मतलब मैग्नेटिक फील्ड की वजह से फोर्स कितना लग रहा है, आई बी एल। तो आई का मान रख दे उठा करके, तो B L V into B L upon R, यानी कि फोर्स कितना लग रहा है, B square L square V upon R, इतना फोर्स एक्ट कर रहा है। कौन एक्ट करा रहा है, मैग्नेटिक फोर्स क्या चाह रहा है कि वह काहे भाग रही हो, ये रुको, कहाँ जा रही हो, तभी तो फोर्स लगा रहा है, मतलब वो इनर्शिया का रूल फॉलो कर रहा है कि आप मूव करा रहे हो तो उसको रोकने का प्रयास कर रहा है। अब देखो इसका मतलब अगर आप मूव कराओगे तो आपको कुछ पावर खर्च करना पड़ेगा, ठीक है। तो द पावर इसको पुश करना है ना, मैग्नेटिक फील्ड के अगेंस्ट इसको ले जाना है, मतलब फोर्स के अगेंस्ट ले जाना है, तो पावर कितना होगा, पावर रिक्वायर्ड इसको मूव कराने के लिए कितना, नोट कर लेना इसको। तो द पावर रिक्वायर्ड For pushing the conductor, conductor power required, power required. P is equal to क्या होता है, फोर्स के टर्म में पावर का फार्मूला मालूम है, एफ इंटू वी, तो एफ इंटू वी, तो इसको वी से और मल्टीप्लाई कर दो तो पी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, B square L square V square, नहीं स्क्वायर है स्क्वायर, देखो कितने स्क्वायर, आर का छोड़ करके ये पावर हो गया है, ये नया फार्मूला एक बन गया करके, ठीक है। जनरली जब क्वेश्चन आता है तो ये जो है दिक्कत क्रिएट करता है, ठीक। डायमेंशन ई की आप अपने आप निकाल लेंगे। तो कैसा लगा फैराडे का नियम? हम्म, अच्छा लगा। अभी इसी वक्त प्रूफ कर लोगे आप, चलो अच्छा प्रूफ करना।